हेलो दोस्तों, आज हम एक नई वीडियो लेकर हाजिर हुए हैं जो प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना के ऊपर है। इसमें क्या क्या लाभ है इसके बारे में चर्चा करेंगे। चलते हैं आगे नेक्स्ट पेज पे। कल लिखा है कि प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना के जो महत्वपूर्ण बिंदु है, किस किस बिंदु पर हम चर्चा करेंगे, जैसे इसकी पात्रता क्या है, इसको किस लिए लागू किया गया है, इसमें सर नामांकन कैसे करते हैं, इसमें जो नामांकन करने के लिए जो आवश्यक दस्तावेज है उसके बारे में चर्चा करेंगे, इसमें कितनी राशि जमा करानी होगी, जो ये पॉलिसी है, जो ये बीमा है वो कितने वर्षों के लिए, इसकी पॉलिसी अवधि के बारे में चर्चा करेंगे, इसमें क्या क्या लाभ होंगे इसके बारे में चर्चा करेंगे, ये बंद कब होगी और कितने साल लगेंगे बंद होने में, और इसके नियम और शर्तें के बारे में चर्चा करेंगे। यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को SUBSCRIBE कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, ऐसी आने वाली नए नए अपडेट सबसे पहले आपको प्राप्त हो और वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। चलते हैं आगे। कल लिखा है कि प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना तो हेतु जो पात्रता होती है उसके बारे में चर्चा कर रहे हैं कि इस योजना का लाभ लेने के लिए पॉलिसी धारक भारत का नागरिक होना चाहिए। सबसे पहले पात्रता भारत का नागरिक होना चाहिए। दूसरी जो पात्रता है कि पॉलिसी लेने वाले व्यक्ति की आयु कितनी होनी चाहिए, अट्ठारह से लेकर पचास वर्ष के मध्य होनी चाहिए उसकी आयु। आगे जो तीसरा पॉइंट है वो लिखा है कि इस योजना के अंतर्गत बीमा धारक किसी भी बैंक में बचत खाता होना अनिवार्य है। इसका अर्थ यह हुआ कि आपके किसी भी बैंक में एक बचत खाता होना अनिवार्य है। अगला जो चौथा पॉइंट है पात्रता के लिए कि किसी व्यक्ति के एक या विभिन्न बैंकों में कहीं बचत खाते हैं तो वह व्यक्ति केवल एक बचत खाते के माध्यम से ही इस योजना में शामिल हो सकता है। दो बचत खाते से इस योजना में शामिल नहीं हो सकता, एक ही बचत खाते से एक ही बैंक से यह इस योजना में शामिल हो सकता है। अगली पात्रता है कि आप इसमें शामिल होने के लिए जो आपको किसी भी प्रकार की जो मेडिकल की जांच होती है वो आपको इसमें ज़रूरत नहीं होती। ये इसकी पात्रता है, तो आप इसमें फॉर्म भर सकते हो। चलते हैं आगे जी, इसका उद्देश्य क्या है, इसको किस उद्देश्य से इस योजना को शुरू किया गया है, जीवन ज्योति बीमा योजना को। सरकार द्वारा प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना को शुरू करने का उद्देश्य देश की गरीब जनता को जीवन बीमा की सुविधा प्रदान करना है, ताकि यदि किसी के परिवार के कोई सदस्य की कारणवश असमय मृत्यु हो जाती है तो उसके परिवार को आर्थिक मदद पहुंचाई जा सके। इसका मतलब यह हुआ कि अगर कोई इस पॉलिसी में कवर व्यक्ति की मृत्यु दुर्घटना या फिर किसी कारण से हो जाती है तो उसके परिवार को मदद मिल मदद दी जाती है। ये इसका उद्देश्य है कि भाई किसी कारण किसी मृत्यु हो जाती है तो उसको कुछ आर्थिक सहायता दी जाती है, ये इसका उद्देश्य है। आगे चलते हैं कि प्रधानमंत्री जीवन ज्योति योजना का जो नामांकन है इसको कहाँ से करवाए, तो सबसे पहले कि बैंक जो ब्रांच होती है वहाँ पर जाकर या शाखा में जाकर, इसका मतलब यही है कि बैंक या ब्रांच में जाकर आप इस योजना में अपना नामांकन करा सकते हैं। दूसरा, जो बैंक बीसी होती है, बैंक बीसी होती है उसमें जाकर आप ये नामांकन करवा सकते हैं। तीसरा पॉइंट है कि पोस्ट ऑफिस में जाकर भी आप इसका नामांकन करवा सकते हैं। चौथा जो नामांकन कराने, कराने का तरीका है कि वर्ल्ड इंटरनेट यानी इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से आप इसमें नामांकन करवा सकते हैं। और अंतिम पॉइंट है कि इंश्योरेंस एजेंट या फिर इंश्योरेंस ऑफिस में जाकर भी आप इस योजना में नामांकन कर सकते हैं। चलते हैं आगे, इसके जो आवश्यक दस्तावेज़ हैं, इसके बनने के लिए, नामांकन करने के लिए आपको क्या-क्या दस्तावेज़ की आवश्यकता होती है। पहला दस्तावेज़ आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए, दूसरा आपके पास पैन कार्ड होना ज़रूरी है और तीसरा जो दस्तावेज़ आपके पास लाइसेंस कार्ड होना ज़रूरी है। अगला जो दस्तावेज़ है हमारा वो लिखा हुआ है कि पहचान पत्र आपके पास होना ज़रूरी है और मूल निवास प्रमाण पत्र, ये जो पांचवा डॉक्यूमेंट वो आपके पास होना ज़रूरी है और जो पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटोज़ है वो भी आपके पास होना ज़रूरी है। चलते हैं आगे डॉक्यूमेंट के बाद आपकी जो आय का विवरण है वो भी इसमें आ, मांगा जाएगा। अगला जो डॉक्यूमेंट है वो बैंक की पासबुक यानी बचत खाता जो एक ही बैंक में होना ज़रूरी है आपका, ये बैंक की पासपोर्ट आपके पास होनी ज़रूरी है। आगे चलते हैं, आपके जो मोबाइल नंबर है वो प्रेजेंट टाइम में बैंक से लिंक होनी चाहिए, वो चालू मोबाइल नंबर आपके पास होने जरूरी है। ये आपके पास नो टाइप के जो दस्तावेज है आवश्यक Jeevan Jyoti Bima Yojana के लिए, ये आपके पास होना ही जरूरी है। चलते हैं आगे नेक्स्ट कि Pradhan mantri Jeevan Jyoti Bima Yojana में कितने साल तक, ये कितने साल तक होती है, मतलब कितने साल तक इसमें पैसे जमा कराना होती है। सबसे पहली बात यह है कि इस पॉलिसी में आपको एक साल के रुपए जमा कराने होते हैं, मतलब कि एक साल के ही पैसे जमा कराने होते हैं। उसके बाद अगले साल इसमें पुनः रुपए जमा कराने पड़ते हैं, मतलब कि एक साल तक रुपए जमा कराने पड़ेंगे, फिर अगले साल वो जो इसकी वैलिडिटी है वो खत्म हो जाएगी, फिर अगले साल वापस इससे पैसे जमा करने पड़ेंगे, मतलब कि हर साल इसमें पैसे जमा कराने पड़ते हैं। तो पैसे जमा कराने कितने पैसे जमा कराने पड़ते हैं इसकी जानकारी करते हैं कि Pradhan mantri Jeevan Jyoti Bima Yojana के तहत पॉलिसी धारक धारक को चार सौ छत्तीस रुपये वार्षिक प्रीमियम, इसका अर्थ यह हुआ कि एक साल के आपको चार सौ छत्तीस रुपये जमा कराने होते हैं। आगे खाता ज्वाइंट होने की स्थिति में दोनों खाता धारकों को अलग अलग वार्षिक प्रीमियम देना होगा। मतलब कहने का अर्थ है कि यदि एक ही खाते में दो जो नॉमिनेट होता है, दो खातों में ज्वाइंट है, तो दोनों की यदि पॉलिसी करवाना चाहते हो तो दोनों की आपको अलग अलग प्रीमियम देनी पड़ेगी। चार सौ छत्तीस रुपये अलग अलग देने पड़ेंगे। एक चार सौ छत्तीस रुपये में एक ही खातेधारक की जो जीवन ज्योति बीमा हो, हो सकती है। आगे चलते हैं कि 2022 के पहले जो वार्षिक प्रीमियम राशि थी वो तीन सौ तीस रुपये थी, लेकिन 2022 के बाद जो वर्तमान में इस वार्षिक प्रीमियम को चार सौ छत्तीस रुपये कर दिया गया है। 2022 के पहले ये तीन सौ तीस रुपये थी, अब इसका प्रेजेंट टाइम है जो 2022 के बाद एक इकतीस मई के बाद इसकी जो राशि है वो चार सौ छत्तीस रुपये कर दी गई है। आगे चलते हैं, इसकी अवधि कितने साल तक होती है, इसे कितने साल तक जमा कराने पड़ते हैं। इसकी एक जून से लेकर अगले वर्ष इकतीस मई तक होती है। उदाहरण के लिए जैसे एक जून 2023 से इसमें आपने पैसे जमा कराए तो इकतीस मई 2024 तक ये पैसे आपके इस पॉलिसी में रहते हैं और ये पॉलिसी एक साल तक रहती है और अगले साल पुनः आपको फिर इसमें पैसे जमा कराने होते हैं। इस योजना की जो प्रीमियम राशि है वो किस जो चार सौ छत्तीस रुपये हैं वो प्रत्येक वर्ष आपको इकतीस मई से पहले जमा करानी पड़ती है।
जो इसमें हमने जो पहले चार सौ छत्तीस रुपये जो राशि पड़ी वो आपको हर इकतीस मई के पहले जमा करानी होती है अगले साल के लिए। आगे चलते हैं कि इस योजना में जो नवीनीकरण के लिए जो ऑटोमेटिक ऑटो डेबिट की सुविधा लगवा सकते हैं, इसका मतलब ये हुआ कि योजना हर साल रिन्यू कराना पड़ता है। आगे चलते हैं कि प्रधानमंत्री जीवन ज्योति योजना के जो क्या क्या लाभ है, हम इसमें चार सौ छत्तीस रुपये दे रहे हैं तो इसका लाभ क्या होगा। इसका लाभ ये होता है कि यदि इस पॉलिसी में कवर व्यक्ति दुर्घटना या बीमारी या किसी प्रकार से हानि नहीं होती है, उसको किसी भी प्रकार की बीमारी या किसी कारण से वो उसकी मृत्यु नहीं होती है, तो उसे कोई भी लाभ नहीं दिया जाएगा। अगला जो पॉइंट है हमारा कि इस योजना की अवधि यानी मैच्योरिटी की उम्र पचपन साल है, इसके बाद यदि इस पॉलिसी का लाभ नहीं ले सकते, मतलब पचपन साल बाद में ये पॉलिसी आप इसमें आप लाभ नहीं ले सकते हैं। अगला जो इसका लाभ होगा क्या फिर, इस योजना में इस पॉलिसी में कवर व्यक्ति बीमारी, दुर्घटना या किसी कारण से मृत्यु होती है, जब उसकी बीमारी या दुर्घटना या किसी कारण से ही मृत्यु होती है तो उसके परिवार को दो लाख रुपए दिए जाते हैं, जो आर्थिक मदद होती है। इसके अलावा और कुछ नहीं दिया जाता। आगे चलते हैं, ये इसका लाभ था। आगे चलते हैं कि प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना में जो राशि कब मिलेगी हमें, जो हमने जमा कराई वो राशि मिलेगी या नहीं मिलेगी। इसमें जो प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना में जो आपको चार सौ छत्तीस रुपये आपने वार्षिक प्रीमियम जो जमा कराते हो आप, जो आप ये राशि आपको वापस नहीं मिलती है, क्योंकि एक टर्म एंड कंडीशन पॉलिसी है, इसमें राशि को आपको जब्त कर ली जाती है। जो आपको चार सौ छत्तीस रुपये आपने जमा कराते हैं वो हर साल जब्त कर ली जाती है, इसमें आपको कोई भी राशि वापस नहीं मिलती है। आगे चलते हैं, यदि आप हमारे a2z Emitra Gyan पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, ऐसी आने वाली नई नई अपडेट सबसे पहले प्राप्त हो। चलते हैं आगे, Pradhan mantri Jeevan Jyoti Bima Yojana बंद कब होगी? बंद कब होगी तो बंद होने का तरीका है कि बैंक खाता बंद कराते हो तो पॉलिसी भी बंद हो जाएगी, सबसे पहली बात ये। अगली जो बैंक अकाउंट में जो प्रीमियम राशि नहीं होने पर, यदि चार सौ छत्तीस रुपये आपके पास बैंक में नहीं होने पर यह स्थिति में ये बंद हो जाएगी पॉलिसी, तो चार सौ छत्तीस रुपये आपको वार्षिक आय वार्षिक जो प्रीमियम होती है वो आपके पास बैंक में होनी चाहिए जब ये रिन्यू हो इकतीस मई के पहले। चलते हैं अगला पॉइंट का, इस पॉलिसी में जो मैच्योरिटी है पचपन वर्ष की आयु होने के बाद इस पॉलिसी को ऑटोमेटिक ये बंद हो जाएगी, मतलब बंद कराने की कोई जरूरत नहीं होगी, पचपन साल होने के बाद ये ऑटोमेटिक पॉलिसी बंद हो जाएगी। आगे चलते हैं कि इसमें नियम और शर्तें क्या है। नियम और शर्तें, अगर किन्हीं भी तकनीकों के कारण से कवर बीमा समाप्त कर दिया जाएगा, जैसे कि तारीख पर अपर्याप्त शेष या अन्य प्रशासनिक कार्य से, तो इस अवधि के दौरान यदि कोई दुर्घटना हो जाती है तो आपको जोखिम कवर नहीं दिया जाएगा। अगर अच्छे स्वास्थ्य के संतोषजनक विवरण प्राप्त होने पर भी पुनः लागू किया जा सकता है। इसका मतलब यह हुआ कि यदि किसी कारण से आप पॉलिसी में पैसे जमा नहीं करवाते हो एक साल के, यदि वो पॉलिसी पिछले साल करवाई और इस साल अपने पैसे नहीं जमा कराए और किसी कारण से वो बंद हो गई और आपकी कोई दुर्घटना के कारण मृत्यु हो जाती है, तो आपको ये बोल रहा है कि आपको इसका लाभ नहीं मिलेगा। ठीक है, अगला पॉइंट हमारा, अगला पॉइंट ये है कि सभी नए खरीद जो इस पॉलिसी को लेते हैं, इस योजना के अंतर्गत नामांकन से तीस दिन पहले क्लेम नहीं कर सकता। तीस दिन की अवधि पूरी होने के ही बाद ही क्लेम किया जा सकता है। पहले तीस दिनों में कंपनी किसी भी प्रकार के दावे का निपटान नहीं किया जाएगा, लेकिन आवेदक की मृत्यु किसी दुर्घटना के कारण हुई है तो उस स्थिति में आवेदक का भुगतान किया जाएगा। इसका मतलब यह हुआ कि यदि आप इस योजना में नए हो और तीस दिन के अंदर किसी भी व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है और मृत्यु का कारण दुर्घटना ही होनी चाहिए, दुर्घटना होगी तभी आपको क्लेम दिया जाएगा। तो क्लेम किस प्रकार से लिया जाएगा, तो पहले तो ये देखो कि प्रधानमंत्री जीवन ज्योति योजना का जो फार्म होता है वो कैसे होता है। ये रहा प्रधानमंत्री जो सह सहमति सह घोषणा पत्र है जो प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना का ये एक फॉर्मेट है इस प्रकार का। ये आपको जो फॉर्म है इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर मिल जाएगा जो W W Jan Suraksha dot G O dot E V N पर है। आगे चलते हैं, आगे लिखा है इसका जो टोल फ्री है, यदि आपको कोई अलग से जानकारी चाहिए तो ये हमारे राजस्थान के जो बैंक ऑफ बड़ौदा के जो नंबर है टोल फ्री नंबर, जो भारतीय समय अनुसार सुबह छः बजे से लेकर रात दस बजे तक ही ये सुविधा उपलब्ध रहती है। अन्य प्रदेश के भी आप ये जो टोल फ्री नंबर देख सकते हो। आगे चलते हैं कि प्रधानमंत्री जीवन ज्योति योजना को बंद करवाना है, यदि ऑटोमेटिक बंद हो जाएगी उसमें कोई द्वारा नहीं है सर, लेकिन खुद चलकर इसी योजना को बंद करवाना चाहते हो तो सबसे पहले आपको क्या करने का, इस पॉलिसी को बंद कराना चाहते हो तो आप बैंक में जाकर एक फॉर्म लेकर इस योजना को बंद करने की सूचना दें, फिर बैंक द्वारा इसे जीवन ज्योति योजना को बंद कर दिया जाएगा। मतलब कि आपको सूचना देने पड़ेगी एक फॉर्म लेकर कि मैं इस योजना को बंद करना चाहता हूँ, फिर भी ही बैंक बंद कर पाएगा, अन्यथा ये पॉलिसी बंद नहीं होगी। आगे चलते हैं कि प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना मृत्यु होने पर क्या करें, मतलब कि किसी मृत्यु हो जाए फिर क्या करें। तो मृत्यु होती है तो सबसे पहले आप क्या करें, यदि किसी व्यक्ति की बीमारी या दुर्घटना तथा अन्य कारणों से मृत्यु हो जाती है तो बैंक या जहां से इस पॉलिसी को आपने करवाया है उसे तीस दिनों के भीतर सूचना देने की और क्लेम फॉर्म भरकर जमा कराना होगा। मतलब कि आपने जहाँ से किसी बैंक से करवाया या किसी पॉलिसी एजेंट से करवाया, जहाँ से करवाया उसे तीस दिनों के अंदर इस क्लेम फॉर्म को भरकर तीस दिनों के अंदर उसे पहुँचाए। और क्लेम फॉर्म के लिए जो आवश्यक दस्तावेज इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। ये जो नौ प्रकार के आवश्यक दस्तावेज आपके पास होनी जरूरी है, जिससे नामित का आधार कार्ड, नामित की एक फोटो होनी चाहिए, नामित की जो बैंक पासबुक होनी चाहिए, उसका जो मृत्यु प्रमाण पत्र होना चाहिए जो मर गया, उसके बाद दुर्घटना की स्थिति जो पास पोस्टमार्टम रिपोर्ट होनी चाहिए, पंचनामा होना चाहिए, एफआईआर जो आपकी कॉपी होनी चाहिए, क्लेम फॉर्म जो बैंक द्वारा दिया जाएगा, एक रुपये का जो मूल्य टिकट जो रिवेन्यू टिकट होता है वो आपके पास होना चाहिए, ग्राम प्रधान या पार्षद द्वारा जो मृत्यु संबंधी जो पुष्टि का एक प्रमाण पत्र है वो आपको लेना होता है, और बैंक अन्य बैंक या बीमा कंपनी से जो बीमा बेनिफिट मिलता है वो भी आपको एक घोषणा पत्र होना चाहिए कि मैंने किसी भी बैंक से अन्य बेनिफिट नहीं लिया है इस योजना के द्वारा। तो ये आपके पास नौ प्रकार के डॉक्यूमेंट होना चाहिए और ये क्लेम फॉर्म भरकर आपको बैंक में जमा कराना है। यदि आप जिसे ये बीमा कंपनी या अन्य पॉलिसी ली है जहाँ से, तो वहाँ यदि आप ये सभी दस्तावेज पहले से तैयार कर लेके जाए और आवश्यकता रूप से आपको औपचारिक रूप से 20 से 30 मिनट का समय लगेगा और आपको ये जो बैंक का जो आवेदन होता है वो बीमा कंपनी के पास पहुंच जाएगा। उसके बाद आपके पास एक दो महीने के अंदर इसमें पैसे खाते में आ जाएंगे। चलते हैं आगे। जो ये क्लेम फॉर्म किस प्रकार का होता है, जो प्रधानमंत्री जीवन ज्योति योजना का जो क्लेम फॉर्म होता है मृत्यु होने के बाद क्लेम फॉर्म, तो इस प्रकार का ये प्रधानमंत्री जीवन ज्योति योजना का ये जो क्लेम फॉर्म आपको दिखाई दे रहा है, इस प्रकार से इसका नमूना होता है। इस फॉर्म को डाउनलोड करने के लिए आप वही वेबसाइट जो डब्ल्यू डब्ल्यू जन सूचना डॉट जन सुरक्षा डॉट जी ओ वी एन पर आप विजिट कर सकते हैं। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जैसे ऐसी ही आने वाली नई नई अपडेट सबसे पहले आपको प्राप्त हो। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।